दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Cryptocurrency क्या है और इसके बारे में बहुत सारी इंटरेस्टिंग बातें जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों Cryptocurrency की शुरुआत bitcoin से मानी जाती है। bitcoin को दोस्तों satoshi nakamoto नाम के एक कंप्यूटर प्रोग्रामर ने 2009 में बनाया था। ये एक डिजिटल करेंसी है, मतलब ये कंप्यूटर में ही स्टोर्ड होती है। अब ये satoshi nakamoto नहीं है क्योंकि हमें नहीं पता satoshi nakamoto है कौन। गाइस satoshi nakamoto के बारे में अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। satoshi nakamoto के अकाउंट में दोस्तों 1.1 मिलियन बिटकॉइंस आज की डेट में मौजूद हैं, जिसमें से उसने सिर्फ 500 bitcoin खर्च किए हैं। तो आज उनकी वैल्यू आपको पता है कितनी होती है? आज 29 लाख रुपए चल रही है bitcoin की वैल्यू। तो उस हिसाब से इसकी वेल्थ हो जाती है 43 बिलियन डॉलर्स। Indian rupees में देखें तो 3,28,000 करोड़ रुपए। तो आप समझ सकते हैं कि इसकी वैल्यू आज कितनी है, लेकिन अभी तक हमें ये नहीं पता कि ये बंदा है कौन। दोस्तों 2010 में bitcoin की प्राइस दो रुपये पिचासी पैसे थी और 2017 आते आते गाइस इसकी प्राइस छप्पन हज़ार तक पहुंच जाती है और आज की डेट में इसकी प्राइस 29 लाख रुपए चल रही है। सो आप समझ सकते हैं कि ये कहाँ से कहाँ पहुंच गई। अगर आप 2010 में इसमें 100 रुपये इन्वेस्ट करते ना तो आपको 35 bitcoin मिलती और आज की डेट में उसकी कीमत हो जाती 10 करोड़ रुपए। 35 bitcoin की आज कीमत है 10 करोड़ रुपए। 2010 में अगर आप इन्वेस्ट करते तो गाइस आप एक करोड़पति बन जाते, वो भी बैठे बैठे बिना काम किए, सिर्फ 100 रुपये से। समझिए 100 रुपये 10 करोड़ रुपए बन चुके हैं। सो गाइज आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा कि लाइक प्राइस ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है। ये bitcoin की प्राइस ऊपर नीचे क्यों होती है, ये प्राइस काम कैसे करती है, कई लोगों को ये पता नहीं होता गाइज। तो मैं आपको इसे डिटेल में समझाता हूँ। गाइज ये जो प्राइस है ये डिमांड और सप्लाई पे काम करती है। मतलब अगर इसकी डिमांड ज़्यादा होगी तो इसकी कीमत बढ़ जाएगी, अगर इसकी सप्लाई ज़्यादा होगी तो इसकी कीमत, इसकी कीमत घट जाएगी। अब ये कैसे होता है मैं बताता हूँ। मान लो सभी लोग पूरी दुनिया में कह दें कि मुझे bitcoin चाहिए ही नहीं, मुझे ख़रीदना ही नहीं है bitcoin, और सप्लाई अभी इसकी पता है आपको बहुत सारी है और डिमांड अब ज़ीरो हो चुकी है। तो डिमांड जब ज़ीरो हो जाएगी तो गाइज़ इसकी वैल्यू भी ज़ीरो हो जाएगी। कोई अगर ख़रीदेगा ही नहीं तो इसकी कीमत कैसे बढ़ेगी? सो इसकी कीमत बढ़ना बंद हो जाएगी। तो इसी तरीके से दोस्तों ये काम करती है। अगर डिमांड ज़्यादा होगी तो इसकी प्राइस बढ़ेगी और डिमांड अगर कम होगी तो इसकी प्राइस ऐसे घटेगी। सो इस तरीके से इसकी प्राइस काम करती है। अब इसके अलावा भी एक चीज़ है जो इसकी प्राइस को डिसाइड करती है, वो है न्यूज़ एंड इमोशंस। अब ये बहुत हद तक इसे अफेक्ट करते हैं। गाइज आपने इलोन मस्क के बारे में सुना होगा। अब गाइज इलोन मस्क ने एक ट्वीट किया था, उसमें बताया था कि टेस्ला आज से bitcoin से आप टेस्ला गाड़ी खरीद सकते हो, टेस्ला कार खरीद सकते हो। तो गाइस bitcoin की प्राइस बढ़ गई। मार्च में उन्होंने ऐसा किया था और फिर दोस्तों मई आते आते उन्होंने कहा कि अब bitcoin हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे क्योंकि इससे क्लाइमेट में प्रॉब्लम आती है वगैरह वगैरह बोल के उन्होंने मना कर दिया और प्राइस गिर गई। अब गाइस इस तरीके से प्राइस बढ़ सकती है। अगर कोई बंदा, कोई बड़ा आदमी अगर इसे प्रमोट करे तो, क्योंकि इससे डिमांड बढ़ जाती है और सप्लाई भी लिमिटेड आपको पता है। तो इस तरीके से इसकी प्राइस काम करती है। अब दोस्तों bitcoin आप रखते कैसे हो, मतलब bitcoin क्या होता है, कैसे आपके पास आएगा, तो इसके लिए आपके पास एक वॉलेट होना चाहिए जिसे कहते हैं दोस्तों क्रिप्टो वॉलेट। अगर ये क्रिप्टो वॉलेट होगा आपके पास तो इसमें आप रखोगे। अब इसमें भी अलग अलग तरह के आते हैं, उसके में डिटेल में हम नहीं जाते। अब गाइस इसमें दो चीज़ें समझ लीजिए, आपके पास यहाँ पे दो चीज़ें होती है, एक तो पब्लिक की और एक होती है प्राइवेट की। ये दो चीज़ें आपके पास होती है। पब्लिक की आपको सब बता सकते हैं, आप किसी को भी दे सकते हैं क्योंकि इसी से पैसे ट्रांसफ़र होते हैं। ये एक बैंक अकाउंट नंबर की तरह है जो आप किसी को भी बता सकते हैं, उस नंबर से आपको कोई भी पैसे भेज सकता है या लेकिन ये जो प्राइवेट की है ये सबसे इम्पोर्टेंट है। अगर ये खो गई ना तो समझ जाओ आपकी bitcoin, आपकी Cryptocurrency ख़त्म हो गई, गई मार्केट से, सब एकदम ज़ीरो हो गई, क्योंकि आप फिर उसे कभी ला नहीं सकते वापस। एक बंदे ने दोस्तों 1600 करोड़ रुपए की Cryptocurrency गंवा दी थी क्योंकि वो प्राइवेट की भूल चुका था। तो इस तरीके से इतना बड़ा नुकसान हो गया दोस्तों, और बहुत सारे लोगों को ऐसा नुकसान हुआ है, बहुत सारे लोग प्राइवेट की भूल गए। तो गाइज़ इस तरीके से अगर आप प्राइवेट की भूल जाते हो तो आप बहुत बड़े लॉस में होगे। अब गाइस समझते हैं Cryptocurrency को असल में बनाया क्यों गया, मतलब इसका मकसद क्या है, ये क्या काम आती है। इसे समझने के लिए हमें दो एक चीज़ समझनी पड़ेगी दोस्तों कि जो हमारे पास आज नोट हैं उसकी कमियां क्या हैं, उसी कमी को दूर करने के लिए इसे बनाया गया। दोस्तों हमारे जो पैसे होते हैं वो या तो बैंक या सरकार कंट्रोल करती है, जैसे कि आरबीआई। आरबीआई जितने चाहे नोट छाप सकता है और बैंक भी बहुत हद तक हमारे पैसों को कंट्रोल करते हैं। अब ये satoshi nakamoto ने bitcoin इसीलिए बनाया था कि ये इनको हटा सके और Cryptocurrency इसी काम में के लिए बनी है। ये पूरी तरीके से डिसेंट्रलाइज होती है, इसे कोई कंट्रोल नहीं करता, ये हमारे द्वारा ही एक तरह से चलाई जाती है पब्लिक की पैसे। इसमें कोई भी इसे मन चाहे रूप में बढ़ा नहीं सकता, इसे बहुत ज़्यादा नहीं बनाया जा सकता, इसकी लिमिट है एक दो एकदम सेट हुई है लिमिट 21 मिलियन bitcoin की, उससे ज़्यादा बन नहीं सकते। अब पैसे में दिक्कत यह है कि मान लो आपने बैंक में पैसे रख दिए तो आपका बैंक जो है अकाउंट फ्रीज कर सकता है, आपका अकाउंट फ्रीज हो जाएगा, आप पैसे नहीं निकाल पाओगे। आपका क्रेडिट कार्ड, आपका डेबिट कार्ड, इनको दोस्तों अकाउंट को ब्लॉक कर सकता है, मतलब इनको फ्रीज कर सकता है इन सबको। तो फिर आप अपने पैसे एक्सेस नहीं कर सकते, आपके पैसों को बैंक लोन पे भी देता है वगैरह वगैरह। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। तो पैसे का ये जो नुकसान है, इसी ये जो डिसएडवांटेज है, इसी को ठीक करने के लिए Crypto को बनाया गया था। अब गाइस समझते हैं altcoins को। गाइस जब bitcoin की कीमतें बढ़ने लगी और इसकी डिमांड बढ़ी तो लोगों को, कई लोग ऐसे थे जिन्होंने इससे इंस्पिरेशन ली, उन्होंने सोचा कि हम अपनी Cryptocurrency बनाते हैं। तो कई लोगों ने अपनी Cryptocurrency बनाई, जैसे कि इथीरियम, लाइट कॉइन वगैरह, आप बहुत सारे सुनोगे। तो ये सारे दोस्तों altcoins है। bitcoin के अलावा जितनी भी Cryptocurrency मार्केट में अवेलेबल है वो सब altcoins होते हैं गाइस।
सो ये है altcoins. अब जो ये altcoins होते हैं दोस्तों, इन्होंने bitcoin की कई दिक्कतों को भी दूर किया है और उस हिसाब से अपनी अपनी cryptocurrency इन लोगों ने बनाई है। अब दोस्तों cryptocurrency में भी दो टाइप की चीज़ें होती है, एक तो होता है कॉइन, एक होता है टोकन। मार्केट में अभी टोकन बहुत ही ज़्यादा हैं, कॉइन कम है। इसका कारण क्या है? क्योंकि दोस्तों टोकन्स को बनाना आसान होता है, कॉइन्स को बनाना थोड़ा मुश्किल होता है। क्योंकि कॉइन्स में आप, अब टोकन और कॉइन्स में क्या डिफरेंस है इस पर मैंने एक वीडियो पहले से बनाया, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा समझा देता हूँ। कॉइन दोस्तों उसकी खुद की Blockchain होती है और टोकन्स की खुद की Blockchain नहीं होती है। अब Blockchain को हम थोड़ी देर में समझेंगे। सो यही इनमें डिफरेंस होता है। टोकन को बनाने में दोस्तों बहुत ही कम टाइम लगता है, कुछ ही मिनटों के अंदर कोई बंदा टोकन बना सकता है। सो इसीलिए यहाँ पे स्कैम होने के भी चांसेस रहते हैं। सो गाइज अब समझते हैं Blockchain को। दोस्तों जो cryptocurrency है वो पूरी तरीके से Blockchain पे काम करती है। अब गाइज ब्लॉक्स में क्या होता है, एक तरह से इसमें ही सब कुछ लिखा जाता है कि हमने किसको bitcoin बेची, किसको क्या, इस तरीके से। जैसे मान लो गाइज bitcoin आज ज़ीरो है तो मैंने पाँच bitcoin बनाए और मैंने उसे किसी को बेच दिया पाँच रुपये में। अभी ऐसे इमेजिन करते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं। सो गाइज अब दोस्तों मेरे पास जैसे पाँच bitcoin है तो Blockchain में लिखा जाएगा कि मेरे पास पाँच bitcoin है। अब मैंने किसी को दे दिया है वो bitcoin, तो मेरे अकाउंट से वो पाँच हट जाएंगे, लिख दिया जाएगा कि इसने इसको दे दिया है। सो अभी वो पाँच bitcoin उसके पास चले गए, तो अब मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। इसी तरह Blockchain में ये सब कुछ लिखा जाता है। अब यही दोस्तों एक तरह से crypto है, आप समझ लीजिए, इसी टेक्नोलॉजी पे ये सब काम करता है। अगर गाइस मेरे अकाउंट में crypto नहीं है, ये Blockchain में ही लिखा जाएगा। अब Blockchain में कई सारे ब्लॉक्स होते हैं। अब ये ब्लॉक में ट्रांजैक्शन लिखे जाते हैं सारे, और फिर नया जो ब्लॉक बनता है उसमें पिछले ब्लॉक की भी इंफॉर्मेशन होती है। इस तरह एक चेन बनी हुई है। अब गाइस यहाँ पे Blockchain को चीट करना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पे करोड़ों कंप्यूटर्स इन्वॉल्व होते हैं और उन सब में ये सब लिखा हुआ होता है। तो आपको अगर उसे हैक करना है Blockchain को, तो सारे कंप्यूटर्स को हैक करना पड़ेगा। उसके बाद आप जितने चाहे बिटकॉइंस बना सकते हो, जितने चाहे cryptocurrency बना सकते हो, लेकिन ये करना लगभग इम्पॉसिबल है। अब दोस्तों criminals और बिटकॉइंस को समझते हैं। दोस्तों आपने कई बार ऐसा सुना होगा शायद से कि जब भी कोई हैकर किसी कंप्यूटर को हैक करता है या कोई भी गलत काम होता है ऑनलाइन, तो ज़्यादातर लोग जो है फिरौती के रूप में बिटकॉइंस को मांगते हैं। इसका रीज़न है कि bitcoin को दोस्तों ट्रैक करना मुश्किल होता है, इसीलिए वो लोग bitcoin मांगते हैं, क्योंकि bitcoin में उनको अपनी आइडेंटिटी नहीं बतानी पड़ती और उन्हें bitcoin के बदले पैसे में वो इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं bitcoin को। सो वो bitcoin मांगते हैं। अब गाइस इनमें ज़्यादातर हैकर्स जो और ये जो भी होते हैं, ये bitcoin को बाद में किसी और कनेक्ट, किसी और cryptocurrency में चेंज करते हैं। इसका रीज़न है कि bitcoin को दोस्तों सरकार अगर चाहे तो ट्रैक कर सकती है और पता कर सकती है कि ए, मतलब ये बंदा इसके पीछे कौन है, किसी ना किसी तरीके से ऐसा पता किया जा सकता है। सो गाइज़ इसीलिए वो लोग एक जैसी करेंसी है मोनेरो, इसे ट्रैक करना बहुत ही मुश्किल है। सो वो ऐसी करेंसी में बदल के फिर कैश में कन्वर्ट कर लेते हैं। सो इस तरीके से criminals इसका यूज़ करते हैं, इसका एक मिसयूज़ हो रहा है एक तरीके से।
अब गाइस लास्ट सवाल, क्या bitcoin कोई स्कैम तो नहीं है? मतलब क्या ये cryptocurrency असली चीज़ है? bitcoin Crypto ये सब कुछ क्या असली है? क्या ये कोई स्कैम तो नहीं? क्योंकि आप सोचो ये कोई असली पैसे थोड़ी हैं, ये कंप्यूटर में तो कोड ही तो है एक तरीके से, ये कोई असली पैसे तो है नहीं, ये एक तरह से भरोसे पे ही चल रहा है सब कुछ। तो क्या हमें इसे ख़रीदना चाहिए? तो मैं इसका जवाब ये देना चाहता हूँ दोस्तों कि मान लो आपके पास एक दो हज़ार का नोट है तो इसकी वैल्यू क्या है, मतलब क्या है आपके पास? वो एक कागज़ का नोट आप खा नहीं सकते, आप उसे खाना ख़रीदते हो, कुछ भी ख़रीदते हो तो कैसे ख़रीदते हो? ये सब भरोसे से होता है गाइस। हर करेंसी आज की डेट में उसकी कोई वैल्यू नहीं है, वो सिर्फ भरोसे पे चल रही है। हमारी गवर्नमेंट के पास दो हज़ार के नोट के बदले कोई सोना नहीं रखा हुआ है। पहले ऐसा होता था लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब करेंसी सिर्फ इसीलिए चलती है कि गवर्नमेंट ने हमें भरोसा दिलाया इस पर। सो इसी भरोसे पे दोस्तों Cryptocurrency काम करती है। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये था आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को Subscribe करके bell icon को ज़रूर दबा देना। Thanks for watching.